Welcome back everyone, my name is Sagar and we are back here with another video. So आज है डे 135 हमारी POTD सीरीज़ का, और स्टार्ट करने से पहले एक बार ये देखते हैं हमारी DSA repository. So we are building the largest DSA solution repository together. तो यार ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इस पेज पे आ जाना और इसको स्टार मार्क कर लेना, क्योंकि इस REPOSITORY में आपको काफ़ी सारे सोल्यूशन मिल जाएंगे हमारी DSA की प्रॉब्लम्स के और POTD के भी। तो इस पेज के एंड में आपको ये readme dot M D file मिलेगी, एक बार इसको एक बार आके रीड कर लेना, आपको पता लग जाएगा आपको अपना सोल्यूशन कैसे मिलने वाला है और ये REPOSITORY आपको और तरीके से कैसे फ़ायदा करने वाली है। तो इसमें आप सोल्यूशन कंट्रीब्यूट भी कर सकते हो, तो जाओ और जाके कंट्रीब्यूट करो। अब आज का question देखते हैं, फाइंड पैटर्न्स। तो यार ये question ना काफ़ी ईजी है, इसमें हमारी जो ब्रूट फोर्स अप्रोच थी वही चल गई थी। सो इसमें आपको बस एक पैटर्न फाइंड करने की आपको कैसे अपने ये question को आप अप्रोच करना है। So first of all we are given two strings S and W, हमारे पास दो इनपुट स्ट्रिंग गिवन है and our task is to find the number of times W appear as a subsequence of string S. तो इसका मतलब है हमें नंबर ऑफ टाइम्स फाइंड करना है, ये W as a subsequence हमारे S के अंदर पड़ा हुआ है। अब सब सीक्वेंस क्या मतलब, जैसे B के बाद C आ रहा है, तो इसमें भी हमारे पास अगर हम ढूंढें तो ये B इसके बाद यहाँ पे C आ रहा है और ये B है और इसके बाद यहाँ पे भी एक C आ रहा है, तो ये भी हमारा एज ए सब सीक्वेंस काउंट होगा। मतलब हमारा सेम सीक्वेंस होना चाहिए, पर वो डिफरेंट, मतलब डिस्टेंस उनका ज़्यादा हो सकता है। एंड उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक और कंडीशन भी गिवन है, where every character of string S can be included in forming at most one subsequence. तो इसका मतलब क्या है, अगर हमने ये बी सी डी एक बार सिलेक्ट कर लिया तो इसका मतलब है जैसे हमने पहले ये वाला बी सिलेक्ट करा इस वाले इस, इस वाले सब सीक्वेंस के लिए, बी सी डी ये बी सी डी हमारा पूरा सब सीक्वेंस बन गया, तो हमने ये वाला बी सिलेक्ट करा था। तो अगर हम अपना दूसरा सब सीक्वेंस ढूंढने हैं तो हम ये वाला बी दोबारा सिलेक्ट नहीं कर सकते। मतलब इसका मतलब है ये बी, ये वाला सी और ये वाला डी, ये हमारा एक सब सीक्वेंस नहीं बना सकता क्योंकि ये बी हमारा रिपीट हो चुका है, ये हमारा पहले किसी वाले में किसी सब सीक्वेंस के अंदर यूज हो चुका है, तो हम इसको दोबारा नहीं यूज कर सकते। तो इसका मतलब हमको कोई और बी ढूंढना पड़ेगा। ये बी आया, फिर ये सी, ये डी। तो यार इसकी सबसे पहले ब्रूट फोर्स अप्रोच क्या आएगी, आप ना ब्रूट फोर्स अप्रोच में जो हमारे पास आगे आगे आते जा रहे हैं कैरेक्टर उनको सिलेक्ट करते रहेंगे। ये बी आया, ये इसके इक्वल है, ठीक है। अब हम सी डी ढूंढेंगे, ये सी आया, ये सी इसके इक्वल है, ये डी आया, ये डी इसके इक्वल है। तो ठीक है, हमको अपना पूरा सब सीक्वेंस मिल चुका है। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हम इनको कर देंगे मार्क, कि हमने मार्क कैसे करना है कि अब हमने इनको दोबारा यूज़ नहीं करना, ये तीनों कैरेक्टर हम यूज़ कर चुके हैं तो अब हमने इनको दोबारा नहीं यूज़ करना। तो इसका मतलब है हम इसके लिए एक बिल्कुल सिंपल सी चेंज, एक बुलियन एरे बना लेंगे जिसमें हम इंडेक्स के अकॉर्डिंग विजिटेड मार्क कर देंगे, ट्रू या फॉल्स। तो बस हमारा काम इतना ही होगा, हम इसको बिल्कुल नॉर्मल ब्रूट फोर्स तरीके से ट्रेवर्स करेंगे। और इसमें हमारे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, हमारे कंस्ट्रेंट भी इसमें इतने हाई नहीं है, तो हमारे एन स्क्वायर वाली अप्रोच भी चल जाएगी और ऑफ एन हमारा जो बुलियन एरे बनाएंगे। तो अब एल्गोरिदम इंप्लीमेंट करते हैं अपनी।
तो सबसे पहले हमको क्या चाहिए, एक आंसर चाहिए जिसमें हम वो क्या बताएंगे हमारे सब सीक्वेंस। अगर हमने एक बार पूरा बी सी डी ट्रेवर्स कर लिया है डब्ल्यू, तो इसका मतलब है हमको ऊपर एक सब सीक्वेंस मिल चुका है, तो हम उसको अपना इंक्रीमेंट कर देंगे आंसर को, हमको एक सब सीक्वेंस मिल चुका है मतलब। अब हम इसमें एक एक इंडेक्स ट्रेवर्स करेंगे। अब इसके अंदर हमको क्या करना है, सबसे पहले हम चेक करेंगे क्या ये वाला करेक्टर जो भी हमारा आईथ करेक्टर आएगा इस एस वाली स्ट्रिंग में से कोई भी हमारा एक करेक्टर आ गया, क्या वो हमारे जीरोथ करेक्टर के इक्वल है, मतलब हमको डब्ल्यू का फर्स्ट करेक्टर मिल गया। तो हम ये कंडीशन लगाएंगे if S dot char at I ये किसके इक्वल होना चाहिए, हमारे जीरोथ करेक्टर के, यानी कि बी के। तो वो हमारा W dot char at zero. तो अगर हमको कोई भी ऐसा करेक्टर मिल गया जो कि हमारे डब्ल्यू के फर्स्ट करेक्टर के इक्वल है, तो अब हम अपना सब सीक्वेंस ढूंढना स्टार्ट करेंगे। तो सब सीक्वेंस में हमारा बी यहाँ पे आ रहा है, सी कहीं और भी आ सकता है और उसके बाद डी भी कहीं और आ सकता है। तो हमको पूरी स्ट्रिंग में एक बार ट्रेवर्स करना पड़ेगा और जब हमारा ए बी सी डी पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब हम ट्रेवर्स करना रोक देंगे। तो अब हमको ट्रेवर्स करना है, मतलब हमको इंडेक्स चाहिए। तो एक इंडेक्स हमारा इसके आगे से चलेगा, आई के आगे से, तो आई प्लस वन, क्योंकि हमको आई करेक्टर एक मिल चुका है तो हम आगे से चलेंगे, और इसका भी हमको एक करेक्टर मिल चुका है तो हम इसके फर्स्ट इंडेक्स से चलेंगे। तो k इक्वल टू वन, और अब हमारे एक लूप चलाएंगे, उसके लिए हमारी कंडीशन क्या होगी, j should be less than S dot length, and उसके साथ साथ हमको एक और कंडीशन होनी चाहिए, हमारी ये के की वैल्यू सिर्फ वन भी हो सकती है। तो इस ऐसा भी हो सकता है कि हम इस पूरे में डब्ल्यू में ट्रेवर्स कर लें, तो ये के की वैल्यू भी हमारी लेस देन डब्ल्यू होनी चाहिए, k should be less than W dot length, तो ये भी हमारी रेंज के अंदर होना चाहिए। तब हम ट्रेवर्स करेंगे और हम क्या देखेंगे, सबसे पहले बी के बाद हमारे पास कोई जेथ करेक्टर आएगा, तो हमको चेक करना है if S dot char at J अगर हमारा इक्वल है डब्ल्यू डॉट कैर एट हमारे के के, तो अगर ऐसा हमारे पास है, अगर हमारा जेथ करेक्टर केथ करेक्टर के इक्वल आ रहा है, तो मतलब है हमारे पास ये सी आर है और ये भी सी आर है, तो यार हमको ये विजिटेड वाला काम भी करना है, तो इसके लिए एक विजिटेड एरे भी बना लेते हैं बुलियन। तो ये हमारा होगा एस डॉट लेंथ जितना, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, हम अगर ये हमारे पास विजिटेड नहीं है, अगर हमने कोई भी I S character check करा और ये हमारे पास विजिटेड नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट सभी के सभी पहले नॉट विजिटेड होंगे, फॉल्स वैल्यू होती है। तो if not visited this I th character, तो हम इसको विजिटेड भी मार्क कर देंगे, this I th character equal to true, and उसके बाद हम आगे से ट्रेवर्स करना स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे भी हमको कंडीशन लगानी पड़ेगी। अगर हम उनकी इक्वालिटी चेक करें तो हमने मतलब उनको यूज़ करना है और इसलिए वो नॉट विजिटेड होने चाहिए, तभी हम उनको यूज़ कर पाएंगे। आई नहीं, यहाँ पे आएगा जे, तो हम आई के बाद यहाँ पे हमने आई लिया, उसके बाद हम जे लेके चल रहे हैं आगे आगे करेक्टर के लिए, तो हमको यहाँ पे जेथ करेक्टर चेक करना है कि जेथ करेक्टर नॉट विजिटेड होना चाहिए, और यहाँ पे आई अलग था।
तो ठीक है, यहाँ पे हमने फर्स्ट कैरेक्टर चेक करा, तो आई होप आपको एल्गोरिथम समझ आ रही होगी। यहाँ पे हमने फर्स्ट कैरेक्टर चेक करा, उसके बाद हमने उसको मार्क कर दिया। अब हम आगे जेथ कैरेक्टर चेक करें कि कोई भी जेथ कैरेक्टर हमारे के के इक्वल है या नहीं है, और अगर वो विजिटेड भी नहीं है तो हम उसको पहले विजिटेड मार्क करेंगे। Of the jth character equal to true. तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जेथ कैरेक्टर को हमने विजिटेड मार्क कर दिया और अब हमें केथ कैरेक्टर भी हमको मिल चुका है, तो हम के प्लस प्लस भी कर देंगे और हमको जे प्लस प्लस भी करना है क्योंकि हमको जेथ कैरेक्टर भी मिला है, बट वो तो हमको हर टाइम ही करना है, चाहे हमको मिले ना मिले, तो वो हम इफ स्टेटमेंट के बाद भी कर सकते हैं। तो अगर हमको यहाँ पे सपोज करो ये हम बी सी डी देख चुके हैं, तो ये बी हमको मिला, तो उसके बाद ये वाला बी मिला, चलो ये वाला बी हमको मिला, उसके बाद ये वाला सी मिला, तो हमको यहाँ तक यहाँ पे हम यहाँ पे पहले बी आया तो इस बी से कंपेयर करा, हमको मिल चुका है, तो हमारा जे यहाँ से स्टार्ट होगा और के यहाँ से स्टार्ट होगा। तो इसके बाद यहाँ पे जे और के इक्वल नहीं है, तो हमको जे को प्लस प्लस करना है हर टाइम, तो जे प्लस प्लस होता रहेगा, हमारे सी पे पहुंच जाएगा और ये हमारा के यहीं पे रहेगा। तो हमारा ये जेथ करेक्टर और ये केथ करेक्टर इक्वल है, तो इसलिए हमको जे को प्लस प्लस हर टाइम करना है। और यहाँ पे हमारा के प्लस प्लस होता रहेगा, और जब हम पूरी स्ट्रिंग में ट्रेवर्स कर चुके होंगे, मतलब या, या हमारा डी लास्ट कैरेक्टर भी मिल जाएगा, तब हमारी ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, के इक्वल हो जाएगा लेंथ के। तो हम इस लूप से ब्रेक कर देंगे और कंडीशन चेक कर लेंगे। इफ हमारे पास के की वैल्यू लेंथ के इक्वल है, मतलब के हमारी हमको पूरी की पूरी डब्ल्यू वाली स्ट्रिंग मिल चुकी है, तो हम क्या करेंगे, आंसर प्लस प्लस, मतलब हमको एक सब सीक्वेंस पूरा मिल चुका है। और अगर ऐसा नहीं है यार, तो इसका मतलब है हमारे पास हमको बी सी डी, हमको ये स्ट्रिंग के अंदर ये वाले बी के लिए नहीं मिली, हमने पहले बी सिलेक्ट करा, उसके लिए हमने आगे से जे चला दिया, आगे से यहाँ पे के चला दिया, तो हमको आगे अगर हमको नहीं मिली है तो इसका मतलब हमको ब्रेक कर जाना चाहिए, क्योंकि अगर हमको इस बी के लिए नहीं मिली आगे पूरी सब सीक्वेंस, तो आगे कोई भी बी आए उसके लिए भी नहीं मिलेगी। तो इसलिए यहाँ पे मैं ब्रेक कर देता हूँ। तो ठीक है, यहाँ पे हमको दो लूप लग रहे हैं और बस लास्ट में हम क्या रिटर्न कराएंगे, आंसर। एक बार चेक कर लेते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं हो। यहाँ पे विजिटेड, नॉट विजिटेड, ओके। तो और टेस्ट केस के लिए चेक कर लेते हैं। ये वाला टेस्ट केस मैंने देखा था, इस पर एक बार गलती आई थी, तो एक बार चेक करते हैं। इसमें हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी जा रही है, एन स्क्वायर, और स्पेस हमारा ओ ऑफ एन यूज़ हो रहा है। तो ठीक है, हमारी एल्गोरिथम बिल्कुल सही चल रही है। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये ब्रूट फोर्स अप्रोच समझ आई हो तो वीडियो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। And thank you for watching.